Hello friends, welcome back to my YouTube channel Commerce VANI. दोस्तों, जिस चीज़ का इंतज़ार आप सबको बेसब्री से था वो Announcement ICAI का रिगार्डिंग एग्जाम आ चुका है। तो आज हम इस पूरे Announcement को एक बार देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि ICAI ने किन-किन चीज़ों के बारे में यहाँ पे बात किया है। तो सबसे पहले जो है ये Announcement मैं आपके सामने रखता हूँ और काफ़ी बड़ा Announcement है, तो मैं इसको फिर भी बहुत ही क्विकली समराइज मैनर में आपको समझाने की कोशिश करता हूं। सबसे पहले ICAI बोलता है कि एक मिक्स्ड एक्सप्रेशन ऑफ ओपिनियन मिला है, लोगों से व्यूज मिले हैं कि कहीं पे कोई बोल रहा है कि एग्जाम जो है एज पर द शेड्यूल होने चाहिए 29 जुलाई को, और कुछ लोग बोल रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक सिचुएशन के वजह से एग्जाम नहीं होने चाहिए। तो इसके रिगार्डिंग में और भी बहुत सारे क्वेरी जो है ICAI के सामने रखे गए थे with respect to COVID nineteen, examination centre availability और स्टूडेंट या सेंटर कुछ अगर कंटेनमेंट जोन में है, सोशल डिस्टेंसिंग नॉर्म्स, सैनिटाइजेशन और भी बहुत सारे ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी एंड बहुत सारी चीज़ें as well as loss to examination fees जो ऑलरेडी पे कर चुके हैं, ये सारे चीज़ों के सवाल जो है इंस्टीट्यूट के सामने रखे गए थे और इंस्टीट्यूट ने इन सारे सवालों को एड्रेस करने का कोशिश किया है। और सबसे पहले यहाँ पे मैं बताऊं, इंस्टीट्यूट ये बोलता है कि ICAI is committed to serve even if one student wish to appear. कोई एक बंदा भी अगर एग्जाम देना चाहता है तो ICAI जो है अपनी तरफ से पूरा कमिटमेंट रखता है कि उस बच्चे को इंश्योर करेगा कि वो एग्जाम दे सके ऑन 29 जुलाई। लेकिन कोविड नाइन्टीन के सिचुएशन को नज़र रखते हुए लार्जर कॉन्टेक्स्ट में जो स्टूडेंट्स लोग एंग्जाइटी फेस कर रहे हैं या हार्डशिप फेस कर रहे हैं, इसको नज़र में रखते हुए इंस्टीट्यूट ने एक ऑप्शन दिया है जिस ऑप्शन का नाम है Opt Out Option. दोस्तों, ये Opt Out Option जो है क्या है इसको हम देखेंगे। इंस्टीट्यूट ने बहुत अच्छे से क्लैरिफाई करने का कोशिश किया है। और भी इसके अलावा अगर आपके दिमाग में कोई दूसरा क्वेश्चंस भी है, इंस्टीट्यूट ने उसको भी आंसर करने का कोशिश किया है। तो दोस्तों, सबसे पहले इंस्टीट्यूट यहाँ पे बता रहा है कि स्टूडेंट जो भी मई के एग्जामिनेशन के लिए फॉर्म फिलअप किए थे, अब उनके पास में एक ऑप्शन है, वो चाहेंगे तो यहाँ से Opt Out कर सकते हैं, एग्जाम नहीं दे सकते हैं और अपना जो कैंडिडेचर है उसको कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं अपने नेक्स्ट एग्जाम यानी नवंबर वाला जो Attempt है उसके लिए। लेकिन यहाँ पे इंस्टीट्यूट और एक बात बोल रहा है कि जो एग्जामिनेशन का फीस है या कोई स्टूडेंट का जो एग्जेम्पशन है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपको जानना कि तीन Attempt तक एग्जेम्पशन का वैलिडिटी रहता है। तो इंस्टीट्यूट ने यह भी क्लैरिफाई किया है कि किसी का अगर एग्जेम्पशन ऑलरेडी है तो उस एग्जेम्पशन के लिए अगर student opt out option avail करता है तो ये Attempt काउंट नहीं होगा मई 2020 का। और जो एग्जामिनेशन फीस है दोस्तों वो भी जो है फर्दर आगे चल के एडजस्ट कर दिया जाएगा और डिफरेंशियल फीस अगर कुछ बनता है तो वो आपको पे करना है। यहाँ पे इंस्टीट्यूट और एक बात बोलता है, जैसे कि कोई स्टूडेंट एक ग्रुप के लिए फॉर्म फिलअप किया था, तो उसने एक ग्रुप का पेमेंट कर रखा था। अगर नवंबर वाले Attempt को लिए वो Opt Out कर जाता है तो उसको दो ग्रुप लेट सपोज उसको देना है तो दो ग्रुप का पेमेंट नहीं करना है, क्योंकि एक ग्रुप का ऑलरेडी पेमेंट कर चुका है। जो भी डिफरेंशियल अमाउंट बनेगा उसी अमाउंट को ही स्टूडेंट को पे करना है। और भी यहाँ पे स्टूडेंट उनके बारे में भी बात कर रहा है, those who choose not to opt out, जो लोग चाहते हैं कि इसी बार में ही एग्जाम देंगे, they are, they wish to appear from 29 July 2020। Institute वहां पे भी बोलता है कि सारे कदम उठा रहा है इंस्टीट्यूट, सारे अरेंजमेंट्स कर रहा है सो that exam को स्मूथली कंडक्ट किया जा सके अक्रॉस the globe. और वहां पे जो है सारे प्रिकॉशन, सारे मेजर्स कोविड नाइनटीन के जो है thermal scanning, hand sanitization and wearing mask, social distancing, ये सारी चीज़ों का पालन करते हुए गवर्नमेंट गाइडलाइंस एंड इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए एग्जामिनेशन को कंडक्ट करवाया जाएगा। यहाँ पे और एक बात इंस्टीट्यूट बोल रहा है कि जो सिचुएशन है पैंडेमिक का उसको दोबारा से रिव्यू किया जाएगा, जिसमें एमएचए के गाइडलाइन को या सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट के डायरेक्शंस को कंसिडर किया जाएगा जुलाई फर्स्ट वीक 2020 तक, एंड वहां पे फिर जाके स्टेटस फाइनल किया जाएगा। जो स्टूडेंट Opt Out नहीं करते हैं उनके लिए क्या एग्जामिनेशन होगा या नहीं होगा, इसके बारे में इंस्टीट्यूट अभी क्लैरिफाई नहीं कर रहा है। गवर्नमेंट के गाइडलाइंस को सबको नजर रखते हुए, पैंडेमिक सिचुएशन को रिव्यू करते हुए वो डिसीजन जो है जुलाई फर्स्ट वीक में देगा। और एक बात बता रहा है यहाँ पे कि एग्जामिनेशन जो 29 जुलाई 2020 को कंडक्ट होना है, ये पूरा स्ट्रिक्टली डिपेंड करता है जो भी गवर्नमेंट का एडवाइजरी होगा जिस एरिया के लिए। एंड कोई सेंटर let suppose अगर रेड जोन में है या कोई ऐसी जगह पे है जहां पे गवर्नमेंट का गाइडलाइन के वजह से वहां पे एग्जामिनेशन नहीं हो सकता है, तो वहां पे अपने आप स्टूडेंट लोगों को नवंबर 2020 के एग्जामिनेशन साइकिल के लिए एकोमोडेट कर दिया जाएगा। ये जो है इंस्टीट्यूट के तरफ से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट गाइडलाइन है। और इसके साथ में इंस्टीट्यूट ने यह भी क्लैरिफाई किया है, जो लोग एग्जामिनेशन का सेंटर चेंज करना चाहते थे, एग्जामिनेशन का सेंटर जो चेंज करना चाहते थे 29 जुलाई 2020 वाले एग्जाम के लिए, तो उसके लिए जो है एप्लीकेशन जो है 17 जून से लेके 28 जून तक जो है एप्लीकेशन आप फाइल कर सकते हैं। अ, 17 जून 11 ए एम ऑनवर्ड से ये विंडो जो है 28 जून 11.59 पी एम यानी कि पूरे 20 जून तक आपका ये विंडो ओपन रहेगा। दोस्तों और एक चीज क्लैरिफाई किया है, जो ओल्ड कोर्स वाले थे आईपीसी स्टूडेंट्स जो ओल्ड कोर्स में थे, इन लोगों का एक एक्सटेंशन मिल गया है और एक Attempt के लिए, यानी कि नवंबर 2020 तक अब इनका एग्जामिनेशन साइकिल हो सकता है। और यहाँ पे फाइनली इंस्टीट्यूट बताया है कि प्रोसीजर क्या है आपको, सो that आप Opt Out फैसिलिटी जो है अवेल कर पाएंगे। आपको एक डिक्लेरेशन सबमिट करना है, ऑनलाइन सबमिट करना है इंस्टीट्यूट में ये वेबसाइट है I C A I exam dot I C A I dot O R G में, और इसका डेट देख लीजिए 17 जून 2020 यानी वेंसडे से 11 बजे ऑनवर्ड से लेके 20 जून 2020 यानी सैटरडे तक आपको डिक्लेरेशन जो है आपको सबमिट करना पड़ेगा। और एक बार अगर कोई भी कैंडिडेट डिक्लेरेशन सबमिट कर देता है तो उसका साइकिल जो है वहीं पे कैंसिल मान लिया जाएगा मई Attempt के लिए एग्जाम, और उसको शिफ्ट करवा दिया जाएगा फॉर नवंबर Attempt. एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे इंस्टीट्यूट बोलता है कि एक बार अगर आप इस ऑप्शन को एक्सरसाइज कर लेते हैं, अगर ये Opt Out फैसिलिटी आप ले लेते हैं तो ये फाइनल मान लिया जाएगा। कोई भी सर्कमस्टेंस में आप चाहेंगे तो दोबारा से इस चीज़ को चेंज नहीं कर सकते हैं फॉर नवंबर मई एग्जाम। तो जो भी होगा फिर आपका नवंबर एग्जाम से होगा। तो इंस्टीट्यूट इसके साथ ये भी बोला है कि आप वेबसाइट में रेगुलरली विजिट करते रहिए, टच में रहिए, सो दैट इंस्टीट्यूट का फर्दर कोई भी एडवाइस है या कोई भी क्लैरिफिकेशन है या कोई Announcement है तो आप उससे अपडेटेड रह सके। I hope दोस्तों आपको ये चीज़ पूरा समझ में आया होगा। एंड दोज जिनको एग्जाम अभी था और वो लोग कंफ्यूजन वाले स्थिति में थे, आपके लिए भी एक क्लैरिफिकेशन बन गया होगा। एंड मुझे उम्मीद है दोस्तों आप अपने टेंशन को उतना ज़्यादा नहीं लेंगे। मैं कोशिश करूंगा अगर हो सके तो आगे एक वीडियो भी बनाऊं किस तरीके से इस सिचुएशन को आपको हैंडल करना है। तब तक के लिए आप खूब अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों के साथ में रहें, स्टे इंडोर्स, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें, and thank you very much.